न्यूस क्लिक में आप सबका स्वागत है आज हम चर्चा करेंगे न्यूस क्लिक के एडिटर प्रबीर पुरकायस्ता के साथ दिल्ली में जो चार दिन से दंगे चल रहे हैं उत्तर पूर्वी दिल्ली में उसमें कई तरह की बातें उभर के आई हैं और कुछ-कुछ ऐसे पॉ ये हिंदू-मुस्लिम मामला है और हिंदू का अपना पॉइंटर व्यू और मुसलमान का अपना पॉइंटर व्यू है तो एक तरीके से सिच्वेशन पूरी तरीके से पोलराइज थी इन जगों पर और अब हम बात करेंगे कुछ ऐसी बातों के बारे में जो उभर के आई ह हमारी ग्राउंड रिपोर्ट से प्रबीर आपका स्वागत है न्यूस क्लिक में सबसे पहले प्रबीर हमारी टीम ने कंटिन्यूस दंगों पर रिपोर्टिंग जो करी जो दिल्ली में हुए एक जो बात लोगों की तरफ से बार बार उभर के आ रही थी चांदबाग और भ अँभर के आई ये कहा गया कि यह जो प्रोटेस्ट हो रहे हैं दिली में यह क्यों हो रहे हैं CAA और नर्सी के खिलाफ और यह भी कहा गया कि इस में क्या तक्लीफ है मुसलमान क्यों इसके अगेंस्ट कर रहे जब वोट देने के टाइम पे वो अपना वोटर कार्ट दिखा सकते हैं और राशन देने के समय अपना आधार कार्ट दिखा सकते हैं तो क्या तकलीफ है कि आप CAA और NRC के लिए अपना ID कार्ट नहीं दिखा सकते दो घंटा लाइन में खड़े होने में क्या जाता है तो इस पे अगर आप थोड़ा और विस्तार से समझा सकें कि ये प्रोसेस ही क्या है हाँ ये एक बहुत बड़ा मैं कहूंगा भ्रहम है लोगों में कि कोई ऐसी कार्ड हमारे पास है नागरिकता का जो दिखाने से हम नागरिक बन जाएंगे दिखकत तो ये है कि इस वक्त ये कानून और इनकी रूल्स के मताबिक अब जब एनरसी होगा इसके बाद ही हम नागरिक सीकार किये जाएंगे नहीं तो 135 क्रोड जो आबादी है देश की उस पे कोई भी नागरिक नहीं है इस वक्त सबको सिद्ध करना पड़ेगा वो नागरिक है तो सिद्ध कैसे करेंगे तो यह जो आप कह रहे थे जो लोग कह रहे हैं कि कुछ ऐसा मैजिक कार्ड है जिसको दिखाने से हम नागरिक सिद्ध हो जाएंगे आखिर यह मैजिक कार्ड कोई है क्या तो इस पे तीन चीज है एक तो है कि आपका जन स्थान कौन सा था अजन दिन कौन सा था डेट ऑफ बर्थ, प्लेस ऑफ बर्थ आपको सिंद्ध करना है, खुद को, तो उसका क्या डॉक्मेंट है, बर्थ सर्टिफिकेट, बर्थ सर्टिफिकेट कितने लोगों के पास है, जैसे मैं हूँ, साइट आलिस में, पुनचास में मेरा जन्म हुआ था, तो मेरा कोई पूर्रूम में, घर में जन्म लेते थे, तो पूरे आबादी का बहुत कम संख्यक लोगों के पास खुद की आपकी बर्थ सर्टिफिकेट है, जिसके जरीए आप प्लेस और डेट दोनों बता सकते हो, तो हमारे पास ये कोई सबूत है नहीं, तो हमें किस तरह से बताना प पड़ाएगा, एक बहुत बड़ा प्रश्ट है, दूसरी बात, इस जो आपको सवाल पूछे जाएंगे, जो NPR के तहद, लोग पूछने आएंगे आपके घर, आपको गहनी जाना पड़ाएगा, आपके घर पूछने आएंगे, आपको सबूत देना पड़ाएगा, दो औ और चीजों का, एक आपका मा का और आपका बाप का, कि उनका जन्म दिन कहा क्या है, और वो कहां पैदा हुए थे, ये भी देना पड़ेगा, अर जब हमारे पास ही बर्च सर्टिफिकेट नहीं है, हमारे माबाप के बार सर्टिफिकेट बहुत दूर की बात है, इस वक्त यूपी बिहार जैसे प्रांटों में 60-50 से 60% जो जन्म होता है, वो इस तरह का बर्च सर्टिफिकेट नहीं होता नहीं है, तो जो सबाल बेचारे कर रहे हैं, क्यों नहीं लाइन में खड़े हो सकते हैं, उनको ये पता नहीं है, कि लाइन में नहीं खड़ा होने की सबाल है कागस न दिखाने की सवाल नहीं है ज्यादतर लोगों के पास ये कागस है ही नहीं और ये खास तोर से गाओं में जो लोग रहते हैं खास तोर से बड़े बहुत बड़ा तपका उसमें उनके पस कोई कागज नहीं है, तो यही आसा मेनारसी के जरीये, हमने देखा, कि जो उनके पास यह नहीं है, तो कैसे सिद्ध करेंगे, उसको और एक चीज़ सिद्ध करना पड़ेगा, birth certificate तो आपके पास है नहीं आपके माबाप जिसमें बताए जाएंगे तो आपको ये भी सिद्ध करना पड़ेगा और डॉक्मिल्ट्स अगर आप दिखाते हैं यही वाकिय आपके माँ और आपके बाप है और खास दोर से जो औरत एक गाउं से दूसरे गाउं चली जाती है शादी करके तीस साल चालिस साल पहले आई है उसको कैसे वो बताएंगे कि इसकी माबाप यही है दूसरे गाउं में तो ये जो चीजे है अगर लाइन में दो घंटा खड़े होके ये दिखाने की बात होती तो इस तरह से दारास्की होती नहीं है लोगों के पास है नहीं तब क्या बताए जा रहा है अगर आप हिंदू हो तो चिंता मत करो सरकार की तरफ से बता दिया जाएगा सब आपका ऐसी हो जाएगा वो तो सिर्फ उनके लिए कर रहे हैं ये भी एक दवे स्वर में एक क्या कहते हैं एक कैमपेन है हिंदों की चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है सिर्फ उनके लिए है जो आपको वीडियो जो आप कह रहे थे उस पर हम भी देख रहे थे कि वो कह रहे थे तार जो क्रॉस करके तार हिल उठाके जो घुसपेटी आ रहे है ये तो उनके लिए है तो ये कैमपेन भी बात साथ साथ है और ये चीज जो आम जनता मुसल्मान हो और बहुत सारे ऐसे लोगों जिनका विरोध किया है इस चीज को समझके ही किया है और आसाम की जो experience है जो देखा है कि 19 लाख लोगों के पास कागस नहीं है साबित नहीं कर पाए अब उनका क्या भविश होगा किसी को नहीं मालूब स्टेटलेस उनको डिकलियर कर दिया जाएगा उनको detention में रखा जाएगा 19 लोग लोग ही पढ़ेगा पर इनके पास पी कागस नहीं अगर आगर आप कागस नहीं माना तो आप क्या करेंगा यह सवाल सब के लिए है तो मैं समझता हूँ कि मुसल्मान के लिए क्योंकि वो सड़क पे स्वोक उत्रे है यह सवाल बड़े पैमाने पे है कि उनको यह साफ नजर आता है कि हमारे लिए क्या प्रबंद शायद बनाई जाएगी तो इसलिए वो इस अस्थिरता के लिए वो रहे हकीकत जब सामने आएगे उनके लिए भी बहुत बड़ा प्राब्लिम खड़ा होगा भारत का सबसे बड़ा तपका गरीबी है तो ये किसी हिंदू-मुस्लिम की ही बात नहीं है लेकिन प्रभीर एक और पॉइंट व्यू है जो बहुत उभर के आ रहा था कई लोगों के पर आपको मैं सुनाना चाहूंगी ये एक क्लिप भजनपूरा में हमने एक इंसान से बात करी जो इनका पॉइंट व्यू काफी दिल्चस्प है क्योंकि इसको समझना भी जरूरी है कई लोगों का ये सोचना है हम यहां सर हम यहां पर सिवीलियन है हम यहां खड़े हुए थे हमने बजरंग दलवालों ने नहीं करा पहले इधर से सुरबात हुए का स्वाटान से dus पाकिस्ताम करन लाखा दिए झाल होता है तो पाकिस्तान की हाल होका हिन्पों को इन्हें क्यों अपीन यहां आजब यह ठीकर्छ उपई है कि आरब में प्रावीन के हम होने धुक्ता प्रत नाइन प्रम नारौन था सरकार का कि हमने इंडियन मुसल्मान को टार्गेट करने के लिए नहीं किया है ये तो वो जो पर्सेक्यूटेड हैं दूसरी कंट्रीज में जिनके उन्होंने डीटेल्स दे दिये उनके लिए ये कानून है तो इसके बारे मैंगर आप मुझे बताईए देखे इस पे दो चीज़ है एक तो जो उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में हिंदूों को आश्राय देने के लिए हमने ये किया है तो अगर रिफ्यूजी पॉलिसी के तहद होता तो देश में एक रिफ्यूजी पॉलिसी होना चाहिए सिडिजन्शिप और रिफ्यूजी पॉलिसी अलग अलग पर इस शक्स जो खुद अपने आपको बजरंगी बता रहे है तो इनका विचाधारा साफ है पर इनका एक ब्रहम है कि ये आश्रे की बात नहीं है citizenship की बात है और citizenship amendment act जो है जो किया गया है इसमें refugee होने की बात नहीं की रही है इस पे कहा कि 2014 के पहले जो आए है उनका हम उसको illegal immigrant नहीं मानेंगे citizenship को देख देखने के वक्त तो ये illegal immigrant घोशित नहीं होंगे पर citizen नहीं बनेंगे इसके तहट दूसरी बात 2014 के बाद जो आएगे ये आप कह रहे हैं ये शक्स की पाकिस्तान में हिंदू का आश्राय देना चाहिए तो 2014 के बाद क्यों नहीं आश्राय देना चाहिए एक cut-off 2014 के और रखी गई ये सब सवाल आते हैं तो मुख्य चीज इसमें जो बहुत सारे लोग इसको कह चुके हैं कि आप refugee policy अगर बनाएं तो जहां जहां से लोग है उसको अगर आश्राय देना चाहिते हैं तो आपका कुछ चीज़े आप टै कर लीजे कि धर्मिक निर्यातन हो रहा है उप्रेशन है उत्पिडन है उसक और वो देश स्पेसिफिक या धर्म स्पेसिफिक नहीं बना सकते हैं अगर धर्म स्पेसिफिक बनाएं तो हिंदु आपका मैलेशियमी भी है वहां व्यप्रेशन हो सकता है Plug आपका स्री लंका में है, तो ये कैसे आप कुछ देशों से आप बात कर रहे हो, और इसके साथ साथ आप ये भी कह रहे हो, दूसरे नागरिक अगर है, दूसरे लोग अगर आएगे, दूसरे धर्म के लोग आएगे, क्या वो उत्पीडित नहीं हो सकते, कि जैसे पाकिस्तान हो, उसमें एथिस्ट पी उत्पीडित हो सकता है, उसमें आप जानते हैं, जिसको पाकिस्तान मुसल्मान नहीं मानते, खुद वो अपने आपको मुसल्मान मानते हैं, पाकिस्तान नहीं मानते हैं, वो उत्पीडित हो सकता है, तो ये उत्पीडन की अगर हिसाब देखे, त को अलग-अलग नहीं कर सकते अलग-अलग उसके लिए कानून नहीं कर सकते तो एक basic problem बजरंगी साब जो बोल रहे थे बच्चा है तो ठीक है उसकी गोजोश खरोश हो सकता है इन सब चीजों में पर सवाल यह है कि constitution यह बात मान के चला है कि इनसान के वीश में अब धर्म के आधार पे अब भेदभाव नहीं कर सकते refugees भी कार कीजिए कहां कहां refugee है देखिए उसमें न की उसमें 2014 जैसे यह भी होना चाहिए कट-off भी होना चाहिए और यह citizenship के साथ इसका कोई संपर्क नहीं है refugee किसको शरणाथिया आप माने ना माने शरणाथियों को शरण दे ना दे यह इशू है तो इसको इन लोगों को क्यो तकलीफ हो रही है तो अकसर इन शब्दों का इस्तमाल होता है इन लोगों को वो लोग बैठे हैं धरने पर इसी थाट पे एक और शक्स हैं जो की काफी अगें यंग है, ग्राजुएट है, भजनपूरा से ही हमारी उनसे बात हुई और ऐसा थौट बार-बार हमें मिला जब हम फील्ड पे थे, और ये भी कहा गया, उन्होंने तो ये मानना है कि हिंदू राष्ट्र बनाना है, तो ये जो एक सोच है, ये कहां से आ गई, और क्यो क्यों आ गई, हम सुनते हैं उनकी पॉइंट विव्यू, जी हम तो ये कह रहे हैं, मुदी से हम तो ये की चीज़ गएंगे, सिद्धी बात है, जब इतना इस्लामिय देश बनाना चाहते है, हमारे देश को ठीक है, कश्मीर में पत्रवाज हो रही है, यहां भी हो रही है, पूरा एक एरिया ही दे देना चाहिए मुसल्मानों को हैधराबाद, अगर आप बताएं, देखें, दो चीज़ है, एक तो है कि ये लोग जो शब्द आता है, ये कहां से आता है, और हिंदू राष्ट की जो बात आ रही है, कहां से आ रही है, तो ये साफ है कि कुछ लोग देश को सेकुलर नहीं मानते, उनका सबज है कि सेकुलर राष्ट नहीं रहना चाहिए, हि सेकुलर कॉंस्टिटूशन से उसका उनका विरोध है और यह साफ साफ कहें कि हम हमारी कॉंस्टिटूशन को नहीं मानते बात ही खत्ब हो जाती आपकी बात साफ है कि आप कॉंस्टिटूशन नहीं मानते तो इस पे इन लोग वन लोग जो है यह हिंदू-मुसल्मान की बात है इन लोग उन लोग जो है इन लोग जो हिंदुराश्ट चाहते हैं उन लोग जो इत्ते सारे लोग है जो हिंदुराश्ट को नहीं चाहते थे जो 47 में हमारे Constitution जब 48 में पास हुआ था Constitution Assembly में जो आम जंता को प्रेजेंट करती थी जो हमने इत्ते साल से उसको लगाया हुआ है उसके खिलाफ है तो यह हिंदु राश्ट की बात कहां से आई साफ है बहुत बार चर्चा कर चुके हैं यह सावरकर हेगडेवर गोलवालकर इनकी समझ थी कि हिंदु राश्ट बनना चाहिए और जिन्दा का समझ था कि एक इस्लामिक रा मुल्क बनना चाहिए दोनों में जो फर्ख ऐ फासला है उनका पाकिस्तान बना और जो नहरु ने कहा था उसवक्त कि हम Hindu Pakistan नहीं बनने देंगे तो Hindu राष्ट एक हिसाब से Hindu Pakistan मत भूलेगा Pakistan का मतलब पविट्रस्थान तो Hindu राष्ट, Hindu पविट्रस्थान ये बनानाः चाहते ये बहुत सारे लोगों को स्विकार नहीं है इन जैसे शक्सों को स्विकार है तो ये constitution को फेकने, उठा फेकने की बात हो रही है इसलिए शाहिन बाग में जब प्रोटेस्ट होती है constitution में constitution हाथ में लेके हो रही है ये जो शक्स आप में देखा, उन नहीं मानते है और बहुत सरे ऐसे लोग है जो इसक्ता में भी है जो constitution की नहीं बानते है और नातुरामकोटसे को उन्होंने nationalist मानते हैं British के खिलाफ तो उन्होंने कुछ किया नहीं था किया था Gandhi के खिलाफ तो उनको nationalist मानते हैं इस बात पे आ जाते हैं कहां Pakistan और एक बार देना है यह कह रहा है साफ कह रहा है कि और एक बार देश के भी भाजन करें partition करें और उनकी बात से लगता है अर्याना में नहीं Western Europe में नहीं हाइदरबाद तो मेरे खिल से जो हाइदरबाद के लोग है उनके इसके बारे में पी कुछ कहना हो सकता है पर यह बढ़ा खतरनाक बात है कि फिर जो है हमें विभाजत देश की करना है फिर देश की टुकड़े करने है और एक टुकड़े उनको देना है, सवाल इनके लिए सिर्फ इतना ही है, हमारा जमीन मत लीजिए, और किसी का जमीन लेके वहां से उनको दे दीजिए. ये जो बात हो रही है इसका खतरदा सीमा ये है कि देश को सिर्फ एक जगह नहीं हर जगह पे टुक्रे टुक्रे करने की बात ये करेंगे तो वाकए जो टुक्रे टुक्रे गैंग की बात आती है ऐसी बाते ही टुक्रे टुक्रे गैंग की बात है बिलकुल और हम जब चानबाग की गलियों में चल रहे थे फिर भजनपुरा की गलियों में चल रहे थे हमारी टीम मोजपुर में गई जाफराबाद गई तो कई तरह की बाते निकल रही थी अफ़ाएं बहुत फैल रही थी और पुलीस को एक्शन में आते आते तीन दिन पुलीस तनात होने शुरूए उत्तर पूरवी दिल्ली के रायट हिट एरियाज में जहां आगजनी हुई लोग मरे बुलिट्स चली खुले आम दिल्ली में बुलिट्स खुले आम चलती हैं प्रबीर तो एक और इंट्रिस्टिंग पॉइंट था कि बोथ हाई कोट और सुप दुलन बनाने के लिए वो बहुत जरूरी होता है पर सेंटर मतलब ये जो सरकार है वो अकसर ऐसा दिखता है कि वो कोट को भी काफी प्रेशराइज करके रखती है इसके बारे में आप क्या कहेंगे पहली बात प्याना चाहता हूँ कि अगर रायट की सिच्वेशन कहीं होत है तो उसको काबू में लाने के लिए दिक्कत नहीं होता प्रशाशन की अगर उसका ये बांचा मांचा हो कि इसको हमें रोकना है अगर ये कत्ता ही नहीं है तभी रायट हो सकता है नहीं तो एड्मिनिस्ट्रेशन के पास बहुत सारे हात्यार है दिल्ली पुलिस सबसे है उसके साथ-साथ जरूरत पढ़े तो आर्मी की बुलाई जा सकती बिल्कुल देश की राजधानी है तो इहां पर अगर रायट हो रहा है तो निश्क्रियता सरकार की तरफ से अगर रहती है तभी रायट हो सकती नहीं तो नहीं हो सकती और कल कुछ अकबारों में भी आया है कि पुलिस वाले कहते उपर से आ गया है और अब रोकना है तो हो सकता यह गलत प्रचार हो पुलिस में यह उनका गलत समझ हो पर आम जंता को और जो प्रशाशन को जानते हैं यह समझ है कि पुलिस की निश्क्रियता नहीं होती तो रायट इस तरह से बढ़ नहीं सकता इ तो जनता को समझ में आ रहा है कि situation को spiral out करने ही दिया? बिलकुल इस पे देखिए कभी भी अगर जो सरकार है वो रोखना चाहती है रायट्स चाहे वो 1984 के रायट्स हो चाहे आज के रायट्स हो वो एक घंटा, दो घंटा, तीन घंटा में कंट्रोल काबू में आला सकती है उसमें कोई दिकत नहीं है क्योंकि concentrated force, discipline force के सामने रायट् नहीं सकता, तो यह तो साफ है, इस पे कोई दो रायट ही है, जब कश्मीर में जहां पर उन्होंने हर पांच आदमी पर एक police military बिठा दिया, वहां पर जब इस वक्त कोई भी वो प्रोटेस्ट होने नहीं दे रहे हैं, वहां पर, तो यहां पर, नाक के नीचे, यहां पर इ जो लोग इस तरह के भड़ताओं बयान दे रहे थे, बयान बाजी कर रहे थे, उन पर क्योंटी एफायर आज तक हुआ, जिसका कोई जबाब police का नहीं था, और तुशार महता, solicited general ने कहा, कि वक्त नहीं था, तो वो भी कोट ने पूछा, वक्त कम आएगा, तो यह, से हम, मैंने तो 1984 को रायट्स देखा दिली में, इसके पहले बंगाल में हुए थे, यूपी में हुए थे, बिहार में रायट्स हुए है, अब बहुत जगों पर हमने रायट्स देखे हैं, पर कहीं भी, प्रशाशन अगर सकती से पेश आता है, रायट हो नी सकता, तो यह त अब तीन दिन पहले कुण है, यह सवाल तो प्रशाशन के उपर है, दिल्ली की लॉइन ऑर्डर, सेंट्रल सबजिक्ट है, उनके हाथ में, अमित शाहोब मिनिस्टर है, उनके हाथ में, तो यह जो आप पर सरासर जाता है, कि रायट्स का उन तीन दिन होने बिया, चौता द जरूर है कि जब भी कोई एरिया रायट हिट होता है बहुत ही तेज रफ़तार के साथ डेवलप्मेंट्स बदलते रहते हैं बहुत बयानबाजी होती हैं व्यूज इन काउंटर व्यूज आते हैं लेकिन इन सब के बीच में तीखी नजर और पेने सवाल सरकार से पूछने ही हैं और यहां पे दिल्ली सरकार और सेंटर का जो शासन है इनको डेफिनेटली जवाब देही देनी पड़ेगी कि क्यों तीन दिन तक राजधानी दिल्ली में इस तरह की वाइलन्स उन्होंने अलाव करी देखते रहें न्यूस क्लिक